ओके, कैसे हो तुम लोग? तो स्वागत है तुम लोगों का एक नई वीडियो में। देखो वैसे तो minecraft बहुत ही हंसता खेलता नॉर्मल सा गेम है, लेकिन कई बार हमको ऐसी ऐसी चीजें देखने को मिलती हैं जो बहुत डरावनी होती हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग minecraft के उन्हीं रहस्य और myths जैसे कि क्या राज है एंड डायमेंशन और एंशिएंट सिटी का कि उनके बीच इतनी सिमिलैरिटीज मिलती हैं, और क्या सच में ये मिस्टीरियस क्राइंग ऑब्सीडियन के अंदर कोई पोर्टल कैद है, और आखिरकार जानेंगे कि क्या minecraft का सीक्रेट एंटिटी The null सच में एग्जिस्ट करता है। स्टोरी ऑफ The null. तो ये एक minecraft क्रीपी पास्ता है और इंटरनेट पे बहुत लोग इस स्टोरी में बिलीव करते हैं। तो आज से बहुत साल पहले minecraft के स्टार्टिंग वर्जन्स में एलेक्स नाम के बंदे ने minecraft खेलने के लिए एक दुकान से पुराना पीसी खरीदा था और वो ये देख के हैरान रह जाता है कि उस पीसी में पहले से ही minecraft था और उस minecraft में उसको एक वर्ल्ड मिलता है जिसका नाम होता है The null. और जब एलेक्स उस वर्ल्ड में जाता है तो असली कहानी शुरू होती है। एलेक्स को उस वर्ल्ड में बहुत ही वियर्ड विलेज मिलता है एंड और भी वर्ल्ड को एक्सप्लोर करने के लिए जब एलेक्स केव में जाता है वहाँ वो बहुत सारी सस्पिशियस चीजों को नोटिस करता है और वहीं उसकी नजरें पड़ती हैं एक बिल्कुल ब्लैक कलर के एंटिटी पे जिसकी बस आंखें ग्लो हो रही थी। ओके, तो बहुत लोगों का मानना है कि वो एंटिटी The null था। सो यही चीज टेस्ट करने के लिए मैं अब उस वर्ल्ड में जाने वाला हूँ। तो उस वर्ल्ड में जाने के लिए अपने को कुछ नहीं करना, वर्ल्ड का नाम रखना है The null और अपने को सीड डालना है double zero double seven. All right, तो मैं वर्ल्ड में स्पॉन हो चुका हूँ और भाई आते ये देखो मेरे को क्या दिखा है। वो देखो मेरे सामने वही वियर्ड विलेज है जिसका जिक्र स्टोरी में था। और बाकी अभी तक तो मेरे को वर्ल्ड में आसपास कुछ ऐसा सस्पिशियस लग नहीं रहा है। अगर सच में इस वर्ल्ड में The null एग्जिस्ट करता है तो ये विलेज खतरों से खाली नहीं होने वाला। वेट, अबे भाई ये घोड़ा नल की तरह क्यों दिख रहा है? ऐसे मत डराया करो यार। एक सेकंड, what, ये कैसे हो सकता है? इस विलेज में सोल फायर जल रही है। भाई ये तो बिल्कुल इम्पॉसिबल चीज हो रही है मेरे को। और एक्सप्लोर, ओए कौन मारा बे? अब ये क्या है भाई? ब्लैक रोज यहाँ क्या कर रहे हैं? एक second, black rose, black horse, ये सब The null के इशारे हैं। एनीवेज मेरे पास अभी कोई लूट नहीं है तो विलेजरों का ही माल लूटता हूँ। इस घर में तो कुछ नहीं है। ए फार्मर अंकल कुछ खाना मिलेगा? ओ ये फार्मर अंकल कहाँ गए? एक सेकेंड, सारे विलेजर्स कहाँ गए? और अभी एक मिनट हुआ है, ये वर्ल्ड में अभी से रात होने लग गई। ये विलेज में कुछ तो सस्पिशियस। ओ वेट, आयरन और पॉपी, ये अब बहुत ज्यादा हो रहा है। आयरन गोलम कैसे मरा और सारे विलेजर्स कहाँ गायब हो गए? और ये फार्म इतना अजीब कैसे है? वेट what, ये पानी नीचे क्यों नहीं आ रहा? मेरी तो समझ के पास। एक सेकंड, क्या तुमने भी वो देखा? अभी मेरे को वहां पर कुछ तो मूवमेंट दिखी, गौर से देखो वहां पर। बहुत हुआ, अब मैं और इस विलेज में नहीं रह सकता, मैं यहाँ से बाहर जा रहा हूँ। वेट, कुछ तो साउंड आ रही है, कितनी अजीब सी साउंड है भाई। ये इस साइड से आ रही है, इसका पीछा करता हूँ। ऑल राइट, तो मैं भागता भागता इस केव तक आ चुका हूँ। फिलहाल तो वो क्रीपी साउंड आनी बंद हो गई है एंड अगर मैं सही हूँ तो ये वही केव है जहाँ पर The null रहता है। सो I think मेरे को इस केव को एक्सप्लोर। वेट, ये सोल लैंटर्न यहाँ क्या कर रही है? ओ एक सेकंड, ओ भाई मैं अभी इस छेद में गिर जाता। ये कितना अजीब है भाई, कौन धक्का दे रहा है? ओ नहीं, वो देखो वहां पर वो ब्लैक थिंग। वेट, वो क्रीपी साउंड फिर से आने लग गई। ओ शिट, किसने धक्का दिया?
ओके गाइस, तो क्या सच में वार्डन एंड डायमेंशन से आया है? यानी कि एंशिएंट टाइम में वार्डन एंड डायमेंशन में रहता था। वेल, इस बात के हिंट्स और क्लूज तो हमको एंशिएंट सिटी और एंड डायमेंशन दोनों में ही देखने को मिलते हैं। जैसे कि अगर तुम दोनों डायमेंशन के, रुको रुको रुको, इतनी क्या जल्दी है जानने की, उससे पहले मैं तुम लोगों को बताता हूँ Rooter ऐप के बारे में। तो Rooter एक ऐसा ऐप है जहां पर तुम लोगों को मल्टीपल गेम जैसे कि बीजीएमआई, फ्री फायर, minecraft, इन सब की वीडियोज, लाइव स्ट्रीम्स और रील्स तक एंजॉय कर सकते हो। लेकिन बस इतना ही नहीं है, तुम लोग यूट्यूब पे वीडियोस देखते हो तुमको कुछ नहीं मिलता, लेकिन अगर तुम Rooter पे वीडियोस देखते हो तो तुमको मिलते हैं Rooter कॉइन्स, और ये Rooter कॉइन्स से तुम लोग exciting shopping coupons, gaming coupons और यहाँ तक कि रियल मनी तक रिडीम कर सकते हो। इनफैक्ट मैं खुद भी Rooter पर एक्सक्लूसिव कंटेंट डाल रहा हूँ और यहाँ पर तुम लोग को मेरी नई लॉन्ग वीडियोस एंड रील्स देखने को मिल जाएंगी। तो अब वेट क्या कर रहे हो, पिन comment में लिंक है, सबसे पहले Rooter को डाउनलोड करो और हाँ, डाउनलोड करते ही मेरे को फॉलो करना बिल्कुल भी मत भूलना। ओके, तो सबसे पहले हमारे पास स्कल्क ब्लॉक जो कि एंशिएंट सिटी से लाया गया है, और यहाँ पर है हमारे पास एंड स्टोन जो कि एंड डायमेंशन का है। और जब हम लोग स्कल्क ब्लॉक के नीचे का पार्ट एंड स्टोन से मैच करते हैं तो उन दोनों का colour and texture exactly same है। एंड इस ब्लॉक को देख के ऐसा लगता है कि एंड स्टोन के ऊपर बस थोड़ी सी गंदी लेयर चढ़ गई है। एंड ये सिमिलरिटीज बस इन दोनों ब्लॉक्स तक ही नहीं रहती। नाउ हमारे पास दो और आइटम्स हैं। तो सबसे ज्यादा एंडरमैन एंड डायमेंशन में ही होते हैं, तो वहां से है हमारे पास एंडर पर्ल और एंशिएंट सिटी का एक और आइटम स्कल्क श्रीकर्स। अब इनमें गौर करने वाली बात यह है कि स्कल्क श्रीकर्स के सेंटर में ये जो डार्क ग्रीन कलर का आइटम है, इसका टेक्सचर एग्जैक्टली एंडर पर्ल से मिलता जुलता है। और ये सिमिलरिटीज यहीं पर ही नहीं रुकती हैं। तो यहाँ पर देखो, हम लोग एंड डायमेंशन में स्ट्रॉन्ग होल्ड से जाते हैं और स्ट्रॉन्ग होल्ड के अंदर ये जो टेक्सचर है या फिर एक डायमेंशन टाइप ऑफ हमको दिखाया जाता है, तो ये चीज भी मैच करती है एक और एंशिएंट सिटी में पाए जाने वाले आइटम से। ये भी डार्क ग्रीन और ब्लैक है वो भी। तो फाइनली इतने सारे क्लूज देखने के बाद हम लोग कह सकते हैं कि एंड डायमेंशन और एंशिएंट सिटी इन दोनों के बीच कुछ तो कनेक्शन है जो कि हमको फ्यूचर में पता लग सकता है, या फिर पास्ट में कुछ ऐसा हुआ हो जिससे कि वार्डन और एंड डायमेंशन अलग अलग हो गए। ऑल राइट गाइस, तो minecraft में सिमिलरिटीज का होना यहीं पर खत्म नहीं होता। हमारे पास दो ऐसे मॉब्स हैं जो कि आपस में इतने ज्यादा मिलते हैं कि उनमें कोई डिफरेंस भी नहीं बता सकता। तो मैं बात कर रहा हूँ एलए और वैक्स की। तो सबसे पहले अगर हम इनकी सिमिलरिटीज की बात करें, दोनों का साइज बिल्कुल सेम है, दिखने में एक जैसे रखते हैं और हाँ अपने हाथ में स्वॉर्ड्स भी पकड़ते हैं। और एलए हमको नेचुरली पिलेजर आउटपोस्ट के पास एक पिंजरे में कैद हुआ मिलता है और वहीं पर वैक्स हमको वुडलैंड मेंशन जो कि पिलेजर से ही रिलेटेड है। लेकिन ऐसा क्यों कि एलए को कैद करके रखा है और वैक्स को सिक्योरिटी के लिए खुला छोड़ के रखा है? सो ये क्वेश्चन ने मेरे को परेशान करके रख दिया और बहुत टाइम से ये मेरे माइंड में है। सो इसीलिए मेरे पास है एक थ्योरी। सो पुराने टाइम में वुडलैंड मेंशन और पिलेजर आउटपोस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए पिलेजर्स के पास कोई मॉब नहीं था। तो जैसा कि हम सबको पता है कि पिलेजर्स के लिए इवोकर एक साइंटिस्ट है और उसकी हरकतों से भी यही लगता है। तो इसी के चलते पिलेजर्स इवोकर के पास जाते हैं एंड then evoker एक साइंटिस्ट होने के चलते उनकी प्रोटेक्शन के लिए एक नया मॉब बनाने का एक्सपेरिमेंट स्टार्ट कर देता है। लेकिन वो एक्सपेरिमेंट में कुछ गड़बड़ हो जाती है और उसी में एक मॉब की जगह दो मॉब बन जाते हैं जो कि होते हैं एलए और एक वैक्स। सो इसमें से वैक्स तो उनके काम का, जैसे उनको मॉब चाहिए था जो कि उनके वुडलैंड मेंशन को प्रोटेक्ट करे, बिल्कुल वैसा ही होता है। लेकिन एलए उनके किसी काम का नहीं होता क्योंकि वो बस आइटम्स उठाता है। तो तभी सही पिलेजर आउटपोस्ट में कैद करके रखा जाता है एलए को, वैक्स को यूज करा जाता है सिक्योरिटी के लिए।
ऑल्सो इसी थ्योरी से रिलेटेड इंटरनेट पर एक मिथ है कि अगर हम एलए को इवोकर के पास थोड़े टाइम के लिए छोड़ देंगे तो इवोकर उसके साथ एक्सपेरिमेंट करके उसको वैक्स में कन्वर्ट कर देगा। ऑलराइट, तो इस मिथ को टेस्ट करने के लिए इवोकर के पास मैंने एक एलए को स्पॉन कर दिया है और अब हमको कुछ टाइम के लिए इन दोनों को अकेले छोड़ देना है। तो जब तक एलए के साथ एक्सपेरिमेंट चलता है हम लोग एक्सप्लोर कर लेते हैं क्राइंग ऑब्सीडियन को। सो एक फॉरेन यूट्यूबर eyestreem के अकॉर्डिंग क्राइंग ऑब्सीडियन के अंदर एक सीक्रेट पोर्टल कैद है या फिर कुछ ऐसी मिस्टीरियस पावर जिसको हम लोग अभी तक फाइंड ही नहीं कर पाए। तो सबसे पहले हम लोगों को क्राइंग ऑब्सीडियन की ओरिजिन को समझना पड़ेगा। तो नेचुरली तो क्राइंग ऑब्सीडियन रुइन पोर्टल के पास ही मिलता है और रुइन पोर्टल को देख के ऐसा नहीं लगता कि यहाँ पर कोई ब्लास्ट हुआ है और उसी ब्लास्ट में जो हमारा नॉर्मल ऑब्सीडियन है वो क्राइंग ऑब्सीडियन में बदल गया। एंड वेट, अगर हम क्राइंग ऑब्सीडियन को गौर से देखते हैं तो ऐसा लगता है कि ऑब्सीडियन और पोर्टल के बीच का ये जो हिस्सा है इसको कंबाइन करके क्राइंग ऑब्सीडियन बना है एंड दोनों में से ही पर्पल कलर की एनर्जी एमिट होती है और पर्पल इफेक्ट एक और मॉब के साथ होता है। ये देखो एंडरमैन का जो इफेक्ट है वो भी पर्पल ही कलर का है। तो क्या ये क्राइंग ऑब्सीडियन की कोई पावर है और आने वाले फ्यूचर में क्या हम लोग क्राइंग ऑब्सीडियन का यूज करके टेलीपोर्ट हो सकते हैं एंडरमैन की तरह? ये तो आने वाले टाइम में ही पता चलेगा। फिलहाल हम एक चीज पता लगा सकते हैं। ओके, तो फाइनली इवोकर ने इस एलए के साथ काफी टाइम बिता लिया है, लेकिन ये एलए अभी तक वैक्स में कन्वर्ट नहीं हुआ। तो हाँ, इवोकर वापस से एलए को वैक्स में कन्वर्ट नहीं कर सकता, ये बस एक मिथ है। ऑलराइट, तो minecraft में बहुत सारे क्रीपी सीड्स हैं जो कि बहुत लोगों को पता भी हैं, लेकिन अभी तक इस गेम में एक ऐसा सीड छुपा हुआ है जिसको बहुत ही कम लोग जानते हैं। और उस वर्ल्ड में एक ऐसी वियर्ड मिस्टीरियस चीज है कि अगर तुम एंड डायमेंशन में गए तो वहां से कभी लौट के नहीं आ पाओगे। ओके गाइस, तो मैं अब उस वर्ल्ड में जाने वाला हूँ। तो मैंने अपना minecraft खोल लिया है, तो अब मैं एक नया वर्ल्ड बनाने वाला हूँ। तो वो जो मिस्टीरियस सीड है उसको मैं एंटर कर देता हूँ एंड अगर तुम लोग भी इसमें जाना चाहते हो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। ऑलराइट, तो मैंने अपना सीड डाल दिया एंड फाइनली let's go भाई। वेल, मैं इस वर्ल्ड में स्पॉन हो चुका हूँ एंड फिलहाल मेरे को ओवर वर्ल्ड में तो ये वर्ल्ड बिल्कुल भी सस्पिशियस नहीं लग रहा है। एनीवेज, एंड डायमेंशन में कुछ अलग होना चाहिए। तो सबसे पहले मेरे को एंड डायमेंशन में जाने के लिए स्ट्रॉन्ग होल्ड का सामान ले लेता हूँ। तो अपनी स्ट्रॉन्ग होल्ड रेडी है एंड एंड में चलते हैं सीधा। ओके, तो इधर स्पॉन होते ही देखो क्या दिख रहा है, नीचे पैर रखने तक के लिए जमीन ही नहीं है। ओ भाई साहब, ये सब कितना अजीब है। ये देख रहे हो, सारे के सारे जो एंड डायमेंशन के पोल्स हैं वो सब के सब हवा में उड़ रहे हैं और लाइक दूर दूर तक कुछ भी नहीं दिख रहा, सिर्फ अंधेरा है। वेट, मेरे को नीचे कुछ दिख रहा है। ओके, ये एंड सिटी का पोर्टल है। व्हाट, एक तो ये इतना नीचे जाके और यहाँ पर पोर्टल ही नहीं है। ये कैसे हो सकता है भाई, यहाँ पर कोई पोर्टल नहीं है और ऊपर, ओ भाई साहब मेरे दिमाग के पार जा रही है ये सब चीजें। सो या वो मिथ सच था कि अगर हम एक बार एंड में आ जाते हैं तो यहाँ से वापस नहीं जा सकते, क्योंकि एंडर ड्रैगन को मारने के बाद भी पोर्टल तो खुलेगा ही नहीं। ऑल राइट, तो अगर तुम लोगों को ऐसे ही minecraft के scary myths देखने हैं तो comment करके जरूर बताना। यस गाइस, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना। अगर तुम लोग नहीं चाहते कि आज रात तुम्हें डरावने सपने आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना और हाँ, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलना, नहीं तो null आएगा भाई सपने में। ओके, तो फाइनली इस वीडियो को यहीं रैप अप करते हैं एंड पिन comment में दी गई लिंक से Rooter ऐप को डाउनलोड करके मेरे को फॉलो करना बिल्कुल मत भूलना। तो चलो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। सो बाय बाय।